केलेज audit है ⁱ ⁱ जो 5 बश्छार होटल में जाते थे वह यृजारा नहीं रहते थे उस्स्तुट का किराया एक दिन काही एक लाख 10 देयर ầ só्ण में मैं गया तो कहा है यह एक स्फीर है उसका 5 छाल का किराया चल भ कीका देस उसमीन क्या है मैं गया तुम्हें पूछा इसमें रहने बाला मरता है की नहीं तो कहा मरता तो जब है हम कहा जब इसमें भी मरना है तो इसमें आके कहा मरेंगे इतने बड़े घर में बाब को उनकी चिंता है जो 45,000 के भोतल का सर्वत पीते हैं उनका क्या होगा उनका क्या होगा बहुत मौज उड़ाए हो बहुत मस्ती किये हो देश का ख़दाना लुटे हो लुटबाए हो बाट करके खाए हो नरेंद्र मोदी आएगा ऐसा तौला लगाएगा कि सब का दिवाला निकल जाएगा गाव गरी किसान में दूर खुसाहाल और अमीर बन जाएगा उसके बेटे के चेहरे पर लाली आएगी उनके घर में खुसाली आएगी तरफ से बोल नहां हूँ क्या आप उस निर्विक्ता के साथ बोल सकते हैं नहीं बोल सकते हैं प्लीस लूकर दचियर येस अपने खेट में हल हाँ चला रहा था मेरे गाउं के मगल में बीफेंस का हवाई पट् Ib जाहाँ उर। वह टूर रहा था तो मैं रुक गया मैंने सोचा यह उपर से कुछ बोल रहा है हवाई जाहाँ उर रहा अपने अंदर से घा क्या बोल रहा था तुम यही का रहा है कि मैं टेक्निकल हूँ, हवाई जाहाज उडा रहा हूँ, तो जा हवाई जाहाज उतार के आ, मेरा हल का मूठ पकर के जोद के बता, हवाई जाहाज उडाने में, हवाई जाहाज उडाने में, मैं नन टेक्निकल हूँ, हल चलाने में तुम नन टेक्निकल ह साउदा बराबर है तेरी विद्या हम ना जाने मेरी विद्या तुम ना जाने आज किसान की बात करने बाले बरे बरे नेता है बिरंदर जी उस दिर का रहे थे कि उनके आगे में गाया भैस रख दीजिए ते भी नहीं पता लगेगा दूद आगे से निकलता है कि दूद जोडता है हल चलाता है कंदे पर जुवा रखता है एक तरभ बैल को जोता है अब फटे कप्रे फार के तुछय कपरे को फार के लैला मजनू का कहल करता है उसी तरह राजनीती में लैला मजनू का खेल है पंधा कपड़ा लेकर मत पर लूग दिखातें मेरा पंधा रे फटा है लेकिन उख्या दिखा रहा हो बोलो ने बचपन में क्या फटा था हम तो बचपन में फटे कप्ड़े पहने थे हम जिस समय थे उस समय यह जीन्स फिन्स यह पैंट पतलू नहीं था हम तो जो अंडर पैंट भेंट हो या आप उडोरी वाला पैंट पहनते थे कि जब कभी उधर से विरपा मुईली जी बोलते हैं तो ठीक उनके बाद मुझे बोलने का ओसन मिलता है विरपा मुईली जी जब बोल रहे थे तो अंग्रेजी के ना जाने कौन-कौन सब्द का इस्तेमाल कर रहे थे मैं तो उतनी अंग्रेजी के उन सब्दों को जानता नहीं लेकिन उनके भाव को मैं समझ रहा था आखे विरपा मोहिली जी आप ही वो भी सी समाज के हैं और मैं भी वो भी सी समाज का हूँ का दुख जाने दुखिया का दुख जाने दुखिया माए हिंदुस्तान में दो हिंदुस्तान है एक हिंदुस्तान है गाउं का हिंदुस्तान भारत और दूसरा हिंदुस्तान है जिसको कहते हैं इंडिया विर्पा मोहिली जी आप इंडिया से बोल रहे थे और मैं भारत से बोलता हूँ आप जब बोल रहे थे तो आपकी भासा और आपकी भावना को हिंदुस्तान के मुठी भर लोगों ने समझा होगा और मैं जब बोलता हूँ तो मेरा उत्तर प्रदेश बिहार तक के ग्रामी छेतर में काम करने बाली मा, बहन, मजदूर, किसान सब समझ रहे होंगा और इस लोग सभा के चैनल से जब बाते प्रसारीत होती है तो उन सब तक जाती है अध्यक्ष महोदे मैं बोलने से पहले एक बार प्रार्थना करूंगा यादेवी सर्भूतेशू मात्री रूपी नसंस्तिता आपने हिंदुस्तान के उस गविनी मा के बारे में कभी सोचा? नहीं मैं उदारन देता हूँ मैं जिस समय अपने मा के पेट में था उस समय मेरी मा को अगर बूध दही, मक्खन, धी, मचली मांज अंडा क्या करते हैं ड्राइफ फ्रूट फल सब्जी भार पेट खाने को मिला होता तो साइध आज भी मेरा रंग रूप कुछ दूसरा हो गया होता है लेकिन चुके चुके मैं उस मां के पेट से जनम लेके आया हूँ जिसको भर पेट जब मैं मां के पेट में था तो भर पेट भोजन नहीं मिला आधे पेट खाके सोती थी और कभी-कभी मां के पेट में भी मुझे भूखा रहना पड़ता था आपने सोचा आपके दिल में कभी दर्द हुआ नहीं नहीं हम तो जेलों में आपके ज़राज में जेल में जाते थे तो गाते थे धनवानों के राजमहल हम गरीब को फांसी घर हम चलो बसाए नया नगर मैं धनवाद देना चाहता हूं सिरिमान परधान मंत्री नरेंदर मोदी जी को नरेंदर मोदी जी को कि उन्होंने उस मा के दर्द को समझा और उस गर्भनी माताओं के लिए छे हजार रुपईया भोजन के लिए दिया सुनो मेरी बात को हिंदी भासी इलाके के लोगो अगर पिछडे हो दलीत हो गरीब हो मजदूर हो किसान हो गाओं की जोपरियों में रहने बाले हो सुनो अपनी अपनी माताओं तो किस्तन देश को पहुचाओ छे हजार रुपिया पर तेक गर्भनी माताओं को भोजन के लिए मिला डाक्तर मुईया इसी लोग सभा में खरे हो के कहा था अरे जिस समय में 1960 में गराम पंचाज का परधान बना उस समय कितने लोगों का जनम नहीं हुआ था सौन में जनमा गीदर भादवाया बार तो कहा ऐसा बार जीवर में कभी नहीं देता इसलिए मैं आप लोगों से प्रार्थना करूंगा अर्कास करके रंजीत रंजन मैं उस कोशी के इलाके में घूमा हूँ और जितना मेरे सरीर से पसीना अब गया होगा उतना आज के नोजमान दूध नहीं पीते होंगे इसलिए आप से मेरी प्रार्थना है सुनिए मेरी बात को डाक्टर लोहिया इसी लोग सभा में श्रीमती इंद्रा नेहरु गांधी को कहा था कि हिंदुस्तान में वो मा जो गरीब नी मा है गर्व में बच्चे हैं उनको भर पेट भोजन नहीं दाल नहीं प्रोटीन नहीं बितामी नहीं उनको पोशकता तु नहीं मिलता इसलिए उनके गर्व से विकलांग बच्चे तमजोर बच्चे हिंदुस्तान में पैदा लेत वह देश कभी बलबान नहीं हो सकता है इसलिए उसके तरफ अगर किसी का ध्यान गया दाक्टर लोहिया की उस बानी को किसी ने सुना तो नरेंदर मोदी ने सुना इसलिए डाक्टर लोहिया के सिस्ट सुने के नाते इसलिए इसलिए ठीक बात है ठीक बात है कल्यान जी आप मेरी बात न समझेंगे क्योंकि आप तो अच्छे वकील है आप तो अच्छे वकील है ना जो ज़्यादे प्रसा देगा उसका बहस करते है आप वकील है उसके जो ज़्यादा फीस देगा उसकी बहस करेंगे कादत भी न पूछेंगे कुछ ने क्राइम किया है कि नहीं किया है मैं मैं अपनी बात समात करते हुए कहता हूँ एक बात हिंदुस्तान के गाउं गरीब किसान मजदूर पिश्रे धलित जितने लोग हैं सब के लिए किया मोदी जी ने कहा सब का साथ सब का विकास उस सब में कौन नहीं है हिंदू है, मुसल्मान है, सिख है, इसाई है गरीब है, अमीर है, पिश्रा है, दलित है सब का साथ, सब का विकास खेत में पानी, सब के खेत में पानी हर हाथ को काम, सब के हाथ के काम हर के चेहरे पर लाली, सब के चेहरे पर लाली हर गरीवी जर्फने मैता को छो हजार रुपया सब के घर में छो हजार रुपया कोई भेद नहीं है किसी जात के लिए ना अल्प संख्यक है ना बहुत संख्यक है हिंदूस्तान एक समान है इसलिए समधिरिष्टी रखिए सब के लिए बड़ावर का काम करिए सब भारत उठेगा भारत सक्ति साली बनेगा भारत मजबूत भारत जितना सक्ति साली बनेगा देश सक्ति साली और मजबूत बनेगा हमारा हिस्ता जादे आएगा जब सबका बेटा नोकरी पाएगा तो सबसे जादे पिछरे बरके भी हम नोकरी पाएगे क्योंकि हमारी संख्या जादे है दलित जादा नोकरी पाएगा क्योंकि उसकी संख्या जादा है जब सबका भी कास होगा उसे मेरी हिस्थेदारी जादा होगी जब सबका कल्यान होगा मेरी हिस्यदारी ज़ादा होगी इसलिए उस दिर्शी कौन से हम सोचते हैं तो नरंदर मोदी जी की जोजना ने हिंदुस्तान में आर्थिक परिवर्तन समाजिक परिवर्तन राजनीतिक परिवर्तन सांस्कृतिक परिवर्तन और धार्मित परिवर्तन ये सब की वोर जो आगे बर रहे हैं इसी से हिंदुस्तान का कल्यान होने बाला है इसलिए मैं इस बजट का समर्थन करता हूँ इस स्वर से प्रार्फला करता हूँ कि हे इस स्वर नरंद्र मोधी की रक्षा करिए अगर कोई संकट आबे तह हम लोगों पर थोड़ा थोड़ा बांट दीजिए लेकिन नरंद्र मोधी के ओपर कोई संकट नहीं आबे तो गाउ गरीब किसान का नयन का तारह है इड़ताय का दिल का धरकन है उसकी रक्षा याप